और ब्रेक के बाद अन्य खबरों में भारत और जापान के रक्षा मंत्रियों के बीच साझा बयान जारी हुआ। साझा बयान में भारत और जापान ने स्वतंत्र और खुले रूप से मिलकर काम करने की अपनी अटूट प्रतिबद्धता दोहराई। दोनों प्रधानमंत्रियों ने साझा सुरक्षा के लिए रक्षा सहयोग को बढ़ावा देने में हुई प्रगति पर भी संतोष व्यक्त किया और जापान भारत के बीच रणनीतिक और रक्षा सहयोग को और मजबूत करने की अपनी इच्छा को दोनों देशों के रक्षा मंत्रियों ने दोहराया। दोनों रक्षा मंत्रियों ने इस साल के अंत में जापान भारत वार्षिक शिखर सम्मेलन से पहले विदेश और रक्षा मंत्री स्तर का टू प्लस टू संवाद आयोजित करने की मंशा जताई। समुद्रीय सुरक्षा क्षेत्र में द्विपक्षीय सहयोग में आई गति का दोनों देशों ने स्वागत किया। जापान मैरीटाइम सेल्फ डिफेंस कोर्स और भारतीय नौसेना के बीच पिछले साल समझौता हुआ था। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह अपने जापान दौरे के दूसरे दिन Japan marine united Isogo works के शिपयार्ड का दौरा किया। जापान मरीन यूनाइटेड समुद्री जहाजों के निर्माण में आधुनिक तकनीक के इस्तेमाल के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता है। दौरे के दौरान रक्षा मंत्री को इसोगो वर्क्स में जहाज निर्माण क्षेत्र में जारी नवाचारों और भविष्य की योजनाओं की भी जानकारी दी गई। और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने जापान दौरे के दूसरे दिन हममात्सु में जापान की वायुसेना के प्रशिक्षण कमांड मुख्यालय का दौरा किया। कमांड मुख्यालय में रक्षा मंत्री और उनके प्रतिनिधिमंडल के सदस्यों का जापान की वायुसेना के अधिकारियों के साथ गहन विचार विमर्श का दौर चला। वहीं रक्षा मंत्री ने तमाम प्रशिक्षण कार्यक्रम की जानकारियों के अलावा जापान एयर सेल्फ डिफेंस बल के E seven six seven A W A C F fifteen फाइटर जेट और T-4 प्रशिक्षण विमान की क्षमताओं का भी जायजा लिया।